हलो दोस्तों बेलकम टू माई चैनल देखिए आज मैं खीरे का रायता बनाने जा रहे हैं जो कि खीरे का रायता गर्मियों में बिल्कुल तरो ताजा रखता है तो इसके लिए मैंने खीरा लिया है और मठा छास लिया है और पहले मैं खीरो को धो करके और मैंने खीरे रख ल कर लेंगे आज देखिए खीरे को काटियों हलका सा नमक लगा करके खीरे को यह करके मल लीजिए इसमें से जो इसका कड़वा पन है वो निकल जाए कि मलने के बाद इसको फिर उपर से एक हिस्सा काट करके और फिर खीरे को चील लेंगे के खीरे में जील लिए है और इन खीरो को फोड़ा सा काट करके चेक कर ले कि खीरे करूए तो नहीं तो इनको टेस्स करने के बाद फिर घिसेंगे तब दोनुOW खीरों को काट कर करके चेक कर लेंगे खीरे अमारे कड़वे तो नहीं हैं जाए खीरा खा के मैंने चेक कर लिया और खीरे अमारे बिल्कुल रीक नहीं है तो अब इनको मैं घिस लोगी देखे कीरा हमारे घिस लेगा ऐसे पूरा कीरा घिस लेगे देखे कीरा हमने घिस करके तयार कर लिया है गर्मियों में खाने में रायता जो है वो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छा लगता है और खीरे कराइता तो वैसे भी हमारे पेट के लिए भी फाइदे मंद होता है और खाने में भी अच्छा लगता है अब हमने खीरा घिस करके तयार कर लिया है और चाच में बनाईए चाहे दही लेकर के आप उससे बनाईए कि अब हम मैं चाच को तयार करती हूँ देखिए चाच का पैकेट मैंने काट लिया और चाच को इसमें पल्टेंगे क्योंकि यह चाच है तो इसमें कुछ पानी या फेटने की ज़रूरत नहीं है और इसमें डैरेक्ट हीरा डाल देंगे और इसमें थोड़ा सा काला नमक मिलाएंगे थोड़ा काला नमक थोड़ा सफेद नमक और जीरा पाउड़र जीरा पाउडर यह रखे जी रखेद भाउडर मिला लिया अब मेरे यह रायता तो बन के तयार लेकिन इसमें छोका लगाएंगे थोड़ा सा राई करीपत्य का छोका लगाएंगे देखे चौका बनाने के लिए थोड़ा सा सरसो का तेल घी में नहीं चौका बनाएंगे क्योंकि घी जो है वो हमारे दही में जम जाएगा तो सरसो के तेल में ही चौका बनाएंगे बिल्कुल एक चम्मस तेल डालेंगे देखें तेल गरम हो गया उसमें राई डालेंगे जीरा डालेंगे और करी टप्ता डाल करें और अपने राईते में छोपा लगा देंगे देखें राईता हमारा बन करके तयार हो गया है अधि आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक और सस्क्राइब करिएगा फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नच major sharksक時 पलते हैं जी चाल करें पराद कर अिर बन करें लाईता